जय Hind, good evening, welcome to study power point, this is Ankit Maurya. इस नए वीडियो में आपका मैं स्वागत करता हूं। आज जो वीडियो होने वाली है UP Polytechnic से है और आपका अभी चल रहा है 3rd semester, तो आप में यह एक सब्जेक्ट होगा environmental studies, जिसे EVS भी शॉर्टकट में बोलते हैं। अब देखिए इसके पेपर्स आ गए हैं, लगभग 5 से आपका पेपर स्टार्ट हो रहा है 5 मार्च 2021 से। इसी के देखते हुए और आपकी डिमांड हुई तो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं इसी का Model Paper। Model Paper इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि यह पिछले साल का बोर्ड पेपर है, इसी तरीके का आपको पेपर बोर्ड में देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो में एंड तक जरूर बने रहेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि भाई बोर्ड में यानी UP Polytechnic के 3rd semester में जो environmental studies का पेपर होता है वह किस तरीके का आता है, यह आपको पता होना चाहिए। आप देख सकते हैं कि आपके सामने हमने पेपर को रख, रखा है। तो देखिए यहाँ पे रोल नंबर भरना होता है। रोल नंबर जैसा कि आपको पता कहाँ से मिलता है, जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा वही भरना पड़ता है यहाँ पे, तब उसमें लिखा रहेगा। इनरोलमेंट नंबर यहाँ नहीं भरने हैं। पेपर कोड कहाँ भरना पड़ता है, पेपर कोड भाई आपको भरना पड़ता है जो आ, आंसर शीट होती है उसमें भरने को आपको मिल जाएगा। और भी कहीं आते हैं तो आप देख लीजिएगा इस तरीके से। और यहाँ सीधे सीधे लिख दिया गया ऑड सेमेस्टर एग्जामिनेशन दिसंबर 2019। अब देखिए मैं एक चीज यहीं पे क्लियर कर दूं आपको कि यह जो पेपर होता है 3rd semester में जब आप हैं तो इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल को छोड़ करके जो भी नॉर्मल ब्रांचें होती हैं सब में यह पढ़ी जाती है। मैकेनिकल वाले इसी सब्जेक्ट को क्या कब पढ़ते हैं भाई, जब वो 4th semester में चले जाते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर बाद में मैकेनिकल वाले इस वीडियो को देख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, इसी तरीके से आपका भी पेपर आएगा। तो आप जरा देखिए तो यहाँ सभी ब्रांचें दी गई हैं, civil, mechanical, computer science, information मतलब IT और लेटरल वगैरह वाले सबके लिए है। अब देखिए इंग्लिश वाला छोड़िए क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट जो हैं वो हिंदी वाले ही हैं, तो हम हिंदी वाले पे बात करेंगे। चलिए यहाँ पे देखिए कुछ और चीज़ पहले बता दें, जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि सभी चीज़ों में क्या कि सभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं भाई। कहीं अगर आपको दिक्कत होती है हिंदी इंग्लिश वाले से आप मैच कर लेंगे, और पेज, फोन और इस तरीके जो चीज़ें not allowed है, मतलब आप यूज नहीं कर सकते। चलिए अब देखिए बात करते हैं सीधे सीधे किस तरीके से क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलते हैं। सबसे कहा जा रहा है कि सभी प्रश्नों के उत्तर देना है और सभी प्रश्नों के अंक क्या हैं, समान हैं। जैसे सबसे पहले बात करें क्वेश्चन नंबर 1 की, तो इसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछ रहा है। इसमें 3 क्वेश्चन आपको दिया गया है, कोई 2 क्वेश्चन आपको करने हैं। एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, 5 मार्क्स का है, अर्थात आप 2 क्वेश्चन 5 नंबर की दर से करते हैं तो आपको मिलेगा यहां से कितना नंबर भाई, 10 नंबर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए किस तरीके से सबसे पहले, और हाँ एक कॉपी और एक पेन निकालिए, अगर इन क्वेश्चनों को लिख लेंगे तो आपको और भी बेनिफिट हो जाएगा। चलिए याद करने में आसानी हो जाएगी।
अब देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है कि दो का उत्तर देना आपको पता ही है, वनों की कटाई के मुख्य कारण क्या है, क्यों वन की कटाई हमेशा, वन की कटाई क्यों इतना तेज बढ़ रही है, क्या है। तो भाई वन की कटाई अगर मैं एक लाइन में कहूँ ना, जनसंख्या वृद्धि हो रही भाई, और मतलब क्या रहने के लिए जगह चाहिए, सुख सुविधा चाहिए सबको, इस वजह से क्या करें वन को काट करके उसको मतलब भूमि को हटा के भाई वहाँ बिल्डिंग वगैरह खड़ा कर रहे हैं, जिससे काफी दिक्कतें हो रही हैं। तो हालांकि ये तो मैं एक शॉर्टकट आपको बता दिया हूँ, इसका डिटेल्स आपके बुक में या फिर सीरीज वगैरह बाई किए होंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा। ठीक, चलिए अगला देखिए, यहाँ पे है कुछ, देखिए कुछ मिशन वगैरह चालू किए थे, थे उस टाइप्स के भी यहाँ क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। जैसे भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना, जिसे कि एन ए पी सी सी कहा जाता है, के विशिष्ट क्षेत्र क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। अर्थात कुछ जैसे ना पर्यावरण से जो मतलब दिक्कतें वगैरह हैं या पोल्यूशन ज्यादा हो रहा है, उसके संबंधित कुछ नियम बनाए गए, उसके बारे में भी यहाँ क्वेश्चन देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखिए क्या है, पर्यावरण प्रदूषण एक ला ठीक है, ला इलाज, यानी ऐसा इलाज जो कोई मतलब उसका हल ना हो सके एक प्रकार से, ला इलाज बीमारी है क्यों, इसके बारे में आपको समझाना है। तो आप समझाइए भाई, आप बताइए क्यों प्रदूषण को हम समाप्त नहीं कर सकते, क्या क्या रीजन है। बहुत आसान क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आप लोग कमेंट, कमेंट में भी अगर टाइम है तो भाई वॉइस मतलब वॉइस कमांड के द्वारा लिख सकते हैं जल्दी से जल्दी। अब देखिए अगला क्वेश्चन अगर आप देखेंगे यहां से किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है आपको देखने को मिलेगा। दूसरा क्वेश्चन, इसमें भी आपको कितने क्वेश्चन दिए रहेंगे, तीन क्वेश्चन दिए रहेंगे, दो क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन पांच नंबर का, अर्थात दो नम-, दो क्वेश्चन पांच नंबर की दस दर से आपने किया, दस नंबर आपको यहाँ बड़े ही आसानी से मिल जाएंगे। तो जरा देखिए तो क्या क्वेश्चन पूछ रहा है भाई, क्या क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहे हैं, कह रहे हैं वायु पोल्यूशन यानी वायु प्रदूषण और मानव स्व-, मतलब वायु प्रदूषण जो होता है, एयर पोल्यूशन है, उस पे मानव के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो हालांकि आपको पता ही है कि मानव पे बहुत असर पड़ता है। आप ये इसको दो लाइन में नहीं लिखेंगे, कम से कम आप इसे चार पेज में लिखेंगे। हालांकि वह कॉपी जो होती है बीटीबी बहुत छोटी होती है, उसमें जो किल मतलब स्टेपलर टाइप का किया रहता है वह भी थोड़ा ज़्यादा पे किया रहता है, तो बहुत छोटी कॉपी होती है, जिस वजह से आप इसको लिखेंगे चार से पाँच पेज में लिखने की कोशिश कीजिएगा, थोड़ा फास्ट लिखिएगा, because कि एक पेज या डेढ़ पेज में लिख देंगे तो आपको पाँच नंबर नहीं मिलेंगे, because कि यह एक बड़ा टॉपिक है। ठीक है, आपको लग रहा है क्वेश्चन छोटा सा, लेकिन यह एक बड़ा टॉपिक है, इसमें कई चीज़ें आती है, जैसे कैंसर वगैरह, स्किन कैंसर होने लगा, और भी सांस लेने में दिक्कतें होने लगी, और दम घुटने लगता है, इस तरीके काफ़ी सारी बीमारियां देखने को मिलती हैं, आंखों में जलन होने लगती है वायु प्रदूषण के कारण। तो ये सब चीज़ों के बारे में लिखना है। अब देखिए अगला आपको क्या है, क्यों भिगोना यानी सॉइलिंग और संक्षारण वायु प्रदूषण की छिपी हुई लागत है, समझाइए। तो आपको इसके बारे में बताने हैं। और देखिए एक चीज यहाँ पे और भी इंपॉर्टेंट है, जैसे बीओडी, अब देखिए बीओडी होता क्या है और बीओडी जल प्रदूषण को कैसे निर्धारित करता है, इसके बारे में आपको बताना है। तो यानी यह क्वेश्चंस का जो आंसर है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, जो आपका वाटर पोल्यूशन वाला चैप्टर है वहां पे यह क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप इस चीज, इस टाइप के जो क्वेश्चंस हो रहे हैं आसपास इसके जो भी टाइप के होंगे उसको भी आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी तीन क्वेश्चन दिए हैं, दो क्वेश्चन करने हैं, पांच नंबर का एक क्वेश्चन, यानी दो क्वेश्चन करोगे भाई पांच नंबर की दर से टोटल मिलेगा दस नंबर मिल जाएंगे। चलिए देखिए तीसरा क्वेश्चन में क्या है, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहला, व्यक्तिगत संदूषण मानव मानव स्वास्थ्य को कैसे व्यवस्थित प्रभावित करते हैं, यानी जो प्रदूषण वगैरह हो रहा है कैसे मानव को दिक्कत कर रहा है, इसके बारे में आपको बताना है। तो आपको यह पॉल्यूशन वाले चैप्टर, कई पॉल्यूशन जैसे वाटर पॉल्यूशन, सॉइल पॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, एयर पॉल्यूशन से मिल जाएंगे, नॉइज पॉल्यूशन, तो इस वाले चैप्टर में आपको देखने को मिलेगा, आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए एक और चीज मैं आपको बता दूं, ई वेस्ट अस्पष्ट, ठीक है, अपशिष्ट, सॉरी ई अपशिष्ट प्रदूषण को अस्पष्ट करना, यानी ई वेस्ट, यानी ई वेस्ट पॉल्यूशन के बारे में बताना है। तो आप यह गलती कदापि नहीं करेंगे इस क्वेश्चन को एक पेज या दो पेज में लिखने की, कम से कम तीन से ज्यादा ही पेज, तीन चार पेज लिखिएगा इसके बारे में। अब ई वेस्ट होता क्या, मैं आपको शॉर्टकट में थोड़ा सा बता देता हूं, ताकि आप पेपर में अगर रहें तो बनाकर भी अपने से लिख सकते हैं। जैसे क्या आपने इस समय देखा ही होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स की मांग दिन मतलब दिन पर दिन बहुत बढ़ती जा रही है। आप अगर देखेंगे कि भाई एक मोबाइल मतलब लॉन्च हुआ, कोई नया मोबाइल, हम मोबाइल की एग्जांपल ले रहे हैं, मान लीजिए या टीवी ही ले लीजिए, टेलीविजन से बोलते हैं, या फिर आप कोई कंप्यूटर्स की बात कर रहे हैं, लैपटॉप्स की बात कर रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स की गैजेट्स की बात कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि वो इतनी तेजी से मार्केट में आ रहे हैं तो खराब भी तो इस तरीके से होंगे, तो वह कहाँ फेंके जाएंगे, कहीं फेंके जाएंगे और उन्हें नष्ट भी आसानी से नहीं किया जा सकता। यही होते हैं ई वेस्ट, यानी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को ई वेस्ट के नाम से जाना जाता है। बाकी आप इसके बारे में बना बना करके लिखिएगा, बाकी मैं कहना चाहूंगा ई वेस्ट के बारे में एक बार पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, अब देखिए अगला क्या क्वेश्चन आ रहा है यहाँ से। अगला क्वेश्चन है किस सी, ठीक है, किस स्तर तक का ध्वनि, ठीक है, शोर जो ध्वनि है प्रदूषण माना जाता है, ठीक है, शोर को हम लोग ध्वनि प्रदूषण को मापते हैं। और भारत में ध्वनि प्रदूषण का यानी कितना भाई आपका डेसिबल में हो जाएगा आपका शोर, तो उसको हम लोग ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत लेंगे। और साथ में आपको यह भी बताना है कि ध्वनि जो दाब है, ठीक है, ध्वनि दाब स्तर किस सीमा तक स्वीकार है, यानी कितने तक हम लोग सह सकते हैं, हमें ज़्यादा दिक्कत ना हो। और आपको यह नॉइज पोल्यूशन में यह टॉपिक मिल जाएगा, आप इसको पढ़िएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। आप हमें कमेंट भी बता सकते हैं कितने तक भाई हम लोग सह सकते हैं या कब माना जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको देखने को मिल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा जो क्वेश्चन है, इसमें तीन क्वेश्चन इसमें भी दिए हैं, दो क्वेश्चन करने ही है, पाँच नंबर का एक क्वेश्चन यानी दो क्वेश्चन पाँच नंबर की दर से आपको दस नंबर आसानी से यहाँ मिल जाएंगे, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक, तो चलिए सबसे पहला यहाँ पे आप क्वेश्चन देखिए तो, ठीक है, सबसे पहला आप क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन है, हम पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 एक सत्र अम्ब्रेला अधिनियम के रूप में क्यों संबोधित करते हैं। देखिए हमने आपको शुरुआत में ही बता दिया था, कुछ यहाँ पे क्वेश्चन जो कि एक्ट यानी नियम अधिनियम इस तरीके से बनाए गए हैं भारत सरकार द्वारा, कुछ राज्य सरकार द्वारा, तो इनके बारे में भी आपके बुक में दिया गया है, उस चीज को भी आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि यह नियम जो होता है इसमें आप ज्यादा बना के नहीं लिख सकते। हालांकि वाटर पोल्यूशन ये सब के बारे में थोड़ा बहुत बना सकते हैं, लेकिन इन नियमों के बारे में आप नहीं बना सकते कि चाहे जो नियम थोड़ी लगा दोगे, ठीक है, नियम जो बनाएगा वो आपको लिखना होगा, इसलिए आप नियम पढ़ के जाएंगे, पेपर में आता ही है। अगला आप देखिए, अगला आपको क्या मिलेगा, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के कार्य, ठीक है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के कार्य आपको लिखने हैं। और देखिए सबसे अच्छा क्वेश्चन अगर मैं बात करूं तो इसका लास्ट क्वेश्चन है, जैसे ग्रीन हाउस गैसें क्या होती हैं और ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का कारण कैसे बनती है ये ग्रीन हाउस गैसें, जिस वजह से आपका मतलब सुनते ही होंगे ग्लेशियर पिघल रहे हैं, आपका समुद्र का जो जल स्तर है वह बढ़ रहा है। हालांकि आपने सुना होगा भाई समुद्र कभी बढ़ता नहीं घटता, लेकिन ऐसा नहीं है, उसका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, जिस वजह से उसमें ज़्यादा पानी जाएगा भाई तभी पता चलेगा, मतलब बहुत दिन में थोड़ा थोड़ा बढ़ता है, ठीक है, ऐसी बात नहीं नहीं बढ़ता, बढ़ता है वो भी, ठीक है। तो आपको green house gases, green house होता क्या है, इन सब के बारे में भी पढ़ लेना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलिए लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम बात कर लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आप देख भी सकते हैं, कुछ इस तरीके से है, इसमें भी तीन क्वेश्चन दिए रहेंगे, दो ही क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन पांच नंबर यानी दो क्वेश्चन पांच नंबर की दर से दस नंबर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई दिक्कत वाली बात है? कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या, सबसे पहला क्वेश्चन, ओजोन के क्रमिक ह्रास के प्रमुख कारण क्या है? ओजोन के क्रमिक ह्रास के प्रमुख कारण क्या है, इसके बारे में आपको बताना है, जो कि बहुत ही इजी है। और ओजोन परत किस कारण से क्षय हो रही है, और एक, एक क्वेश्चन यहाँ और भी बनता है कि मान लीजिए अगर ओजोन जो लेयर है उसका क्षय ज्यादा हो गया तो उससे क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं, इसके बारे में भी लिखने को आता है। तो आप ओजोन परत के रिलेटेड जो भी चीजें हैं, ओजोन परत पाई कहाँ जाती है और इसका मतलब इसका ह्रास कैसे होने लगता है, यानी क्षरण कैसे हो रहा है, अगर क्षरण हो गया तो कम कैसे कर सकते हैं, इस तरीके की चीजों को आपको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, जो कि पेपर में आता ही है। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है वो एसिड रेन से आ रहा है, ठीक है। एसिड रेन क्यों, मतलब कारण क्या है कि एसिड रेन होता है और अम्लीय वर्षा एक परेशानी ही क्यों है। देखिए अम्लीय वर्षा अगर हम बात करें क्या होता है ना, देखिए जो गाड़ी होती है, जो आपके व्हीकल्स वगैरह, इनके धुएं वगैरह जाएंगे भाई आसमान में उड़ते रहेंगे, कुछ जैसे सल्फेट ऑक्साइड के कुछ कण वगैरह हैं, तो जब पानी गिरेगा भाई उससे रिएक्शन करके H two S O four बना देंगे, तो इस तरीके से वो फिर भाई पृथ्वी पे ही आएंगे। तो जो तभी देखो कहते हैं ना, पहली बारिश में क्या करना है आपको, मतलब पहली जब बारिश तो पानी में आपको भीगना नहीं है, उससे क्या होते हैं, फोड़े फुंसी निकलने लगते हैं। क्यों निकलने लगते हैं, यही कारण है, क्योंकि वह जो पानी होता है वह अम्लीय यानी एसिडिक होता है, जिस वजह से क्या होता है आपका शरीर वह भाई सह नहीं पाएगा और आपको फोड़े फुंसी इस तरीके से देखने को मिलते हैं। ठीक है, यही रीजन है। तो आपको एसिड रेन, रेन के बारे में भी पढ़ना है। अब देखिए अगला जो लास्ट क्वेश्चन है वो मुझे बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा। इसमें कहा था क्या रिसाइकलिंग वास्तव में पर्यावरण के लिए फायदेमंद है? तो इस क्वेश्चन को आप 3 से 4 पेज में इसको लिखेंगे। आप कहेंगे आप सबको कह रहे हैं 3 से 4 पेज में लिखिए, तो हमारे पास टाइम कहाँ मिलेगा? मैं बता रहा हूँ ना, टाइम मिल जाएगा। किसी को मान लीजिए थोड़ा शॉर्ट कर सकते हैं, बाकी आप 3 से 4 पेज लिखें, थोड़ा फास्ट लिखने की कोशिश कीजिए और राइटिंग भी अच्छे से बनाने की, हैंड राइटिंग जो है उसको अच्छे से बनाने की कोशिश भी करेंगे। ठीक है, ऐसी बात नहीं कि चाहे जैसे लिख के चले आए, नंबर कट जाएगा अगर राइटिंग सही नहीं रही तो। अब देखिए रिसाइकलिंग पर्यावरण के लिए कैसे फायदेमंद है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि, अ, हम लोग क्या कर रहे हैं, मान लीजिए कि हम लोग एक एग्जाम्पल है दैनिक जीवन उपयोग करते हैं। मान लीजिए कि कोई हमने लोहे की वस्तु खरीदी, 2-3 साल चली, वो खराब हो गई, हमने उसे क्या किया कि फेंक दिया, हमने उसकी रिसाइकलिंग नहीं की, तो भाई कहीं फेंका रहेगा तो क्या होगा, किसी प्रकार का पॉल्यूशन तो करेगा ही, मतलब कुछ स्पेस तो घेरेगा ही। लेकिन सोचिए जरा, अगर हम उसकी रिसाइकलिंग कर लेते हैं तो भाई स्पेस नहीं कुछ घेरेगा, और रिसाइकलिंग होके एक नया प्रोडक्ट बन जाएंगे, तो फायदा है कि नहीं है? बिल्कुल फायदा है। तो इसलिए रिसाइकलिंग करना बहुत जरूरी है और इससे बेनिफिट ही बेनिफिट है। जैसे अगर मान लेते हैं काफ़ी सारी चीज़ें होती है जिससे रिसाइकलिंग वगैरह नहीं करते हैं, ठीक है, जैसे आप इस समय देख सकते हैं पॉलीथीन, पॉलीथीन हालांकि सबकी ऐसी बात नहीं करते नहीं कर सकते, ठीक है। आप अगर पॉलीथीन अच्छी वाली खरीदेंगे उस पर छपा रहता है भाई इसको रिसाइकिल किया जा सकता है, लेकिन भाई उसमें कोई सब्जियों के छिलके भर दिया, कोई कुछ भर दिया, उसको फेंक दिया कहीं डस्टबिन में। अब थोड़ी कोई उसको निकाल करके ले जाएगा भाई, अलग करेगा उसको या साफ करके उसको रिसाइकलिंग करेगा, इतना नहीं है, उतने में तो नई पॉलीथीन मतलब नए मटेरियल से बना लेगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे अगर हम बात करें थोड़े जो उससे हार्ड टाइप की प्लास्टिक होती है, या जैसे कह बॉटल जिसके बन गए या बाल्टी बन गई या इस तरीके जो है वो देखिए अगर टूट फूट जाते हैं तो आप क्या करते हैं, कबाड़ी वाले जो आते हैं उनको बेच देते हैं, वो क्या करते हैं वो ले जाके कहीं और सेल करते हैं, वहां से क्या होता है वो रिसाइकलिंग के लिए चला जाता है, तो इसका बेनिफिट बहुत होता है। तो कहने का मतलब आप रिसाइकलिंग के बारे में भी अच्छे से पढ़ लेंगे। तो इस तरीके का आपका यह Model Paper था, आशा करते हैं आप समझ गए होंगे किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। बाकी इंग्लिश मीडियम वाले के लिए भी मैं दिखा देता हूं एक बार। देखिए कुछ इस तरीके का क्वेश्चन नंबर 1 आपको देखने को मिलेगा, क्वेश्चन नंबर 2 इंग्लिश में कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, क्वेश्चन नंबर 3 जो है कुछ इस तरीके से देखने को आपको मिल रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 इस तरीके से और फिफ्थ भी इस तरीके से देखने को मिल रहे हैं। तो इंग्लिश मीडियम वाले जो भी स्टूडेंट हैं वो इसको लिख लेंगे और हिंदी वाले में ही देख लेंगे, कोई ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, ठीक है।
आई होप आपको यह समझ आ गया होगा किस तरीके के आपको पेपर मिलेंगे और क्वेश्चन किस टाइप के आ रहे हैं, कोई डरने वाली बात नहीं है। आई होप आपको यह वीडियो अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, नए हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।